हिमालय के सिद्ध योगियों के चमत्कार सुनकर कई साधकों के मन में इन योगियों से मिलने की तीव्र इच्छा पैदा हो जाती है। लेकिन हिमालय पहुंचना जितना आसान है, किसी योगी के दर्शन करना उतना ही मुश्किल। लेकिन एक साधक ने ठान लिया था कि वो किसी भी प्रकार से किसी सिद्ध महात्मा के दर्शन करके ही मानेगा। इसके लिए सबसे पहले उसने ये पता करना चाहा कि कौन से सिद्ध महात्मा सशरीर अब भी मौजूद हैं। ये जानकारी जुटाना आसान नहीं था, लेकिन साधक भी लगन का पक्का था। वो अनेक अखाड़ों और मठों में गया, लेकिन उसे संतोषजनक उत्तर प्राप्त नहीं हुआ। सभी साधुओं ने उसे यही बताया कि ऐसा कोई पक्का उपाय नहीं है जिसे अपनाकर सिद्ध योगी के दर्शन प्राप्त हो ही जाए। लेकिन साधक ने प्रयास जारी रखे। भटकते भटकते एक बार उसकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से हो गई जिसने हिमालय के सिद्ध योगी से मुलाकात का दावा किया। साधक ने उसे बताया कि वो भी उनके दर्शन करना चाहता है, इसके लिए क्या करना होगा। उस शख्स ने कहा, जिन सिद्ध योगी के उसे दर्शन प्राप्त हुए थे वे काफी वृद्ध थे, लेकिन उन्होंने साधना द्वारा अनेक सिद्धियां प्राप्त कर ली थी। साधक ने आश्चर्य के साथ पूछा, क्या वे महात्मा अब भी जीवित हैं? इस पर उस शख्स ने कहा, कुछ साल पहले तक तो वे जीवित थे, वर्तमान का मुझे पता नहीं। ऋषिकेश के करीब एक पहाड़ पर उनका छोटा सा आश्रम है जिसमें उनके कुछ शिष्य रहते हैं। बाबा जी भी यदा कदा वहां आकर अपने शिष्यों को दर्शन देते हैं। तुम वहीं जाकर ये पता करो। साधक ने उस शख्स को धन्यवाद दिया और ऋषिकेश के लिए रवाना हो गया। उसे ना तो योगी का नाम मालूम था और न ही आश्रम का, लेकिन वो फिर भी ऋषिकेश के आसपास के पहाड़ों पर भटकता रहा। कई दिनों तक भटकने के बाद उसके मन में हल्की निराशा आने लगी। एक बार रात के समय वो पहाड़ों पर रास्ता भटक गया और उसे वापस ऋषिकेश आने का रास्ता याद नहीं रहा।
अंधेरे में पहाड़ों पर चारों तरफ निस्तब्धता छाई हुई थी। साधक के कदम लड़खड़ाने लगे थे और उसे थोड़ा डर भी महसूस हो रहा था, लेकिन वो फिर भी हिम्मत जुटाकर आगे बढ़ता जा रहा था। अचानक अंधेरे के बीच उसे एक आवाज सुनाई दी कि यहाँ पहाड़ों में तुम किसे ढूंढ रहे हो? ये आवाज सुनकर साधक डर से कांपने लगा। उसने बिना पीछे मुड़े ही जवाब दिया, मैं यहाँ एक महात्मा के आश्रम को खोज रहा हूँ। पीछे से पुनः आवाज आई, तुम इतना डरे हुए क्यों हो बेटा? तुम यहाँ पूरी तरह सुरक्षित हो। इस सांत्वना भरी आवाज को सुनकर साधक ने पीछे मुड़कर देखा। अंधेरे के बीच उस वृद्ध सन्यासी की आंखें उसे चमकती हुई दिखाई दी। कृशकाय शरीर के उन सन्यासी का चेहरा अंधेरे में भी साफ दिखाई दे रहा था। उनकी लंबी दाढ़ी और हाथ में एक छड़ी थी। उन्होंने साधक के करीब आकर पूछा, क्या तुम उन्हीं महात्मा को ढूंढ रहे हो जिनका एक छोटा सा आश्रम है और वो खुद हिमालय में कहीं रहते हैं? साधक ने उत्सुकता से पूछा, हाँ, मैं उन्हीं के आश्रम को ढूंढ रहा हूँ। क्या आप उन्हें जानते हैं? वृद्ध ने जवाब दिया, उन महायोगी को यहाँ कौन नहीं जानता। मुझे आश्चर्य है कि तुम्हें कैसे अब तक उनका आश्रम नहीं मिला। हो सकता है बाबा तुम्हें दर्शन ही नहीं देना चाहते हो, इसीलिए तुम यहाँ भटक गए। ये सुनकर साधक ने विनती करते हुए कहा, कृपया ऐसा ना कहिए, मेरी उनके दर्शनों की तीव्र अभिलाषा है। क्या आप मुझे उनके आश्रम तक पहुंचा देंगे? वृद्ध ने कहा, उनका आश्रम यहाँ से थोड़ी दूर है और मुझे चलने में थोड़ी दिक्कत आती है, लेकिन तुम कहते हो तो मैं तुम्हें वहां ले चलता हूं। साधक ने कहा, इस कृपा के लिए आपका धन्यवाद। आप मेरा हाथ पकड़ लीजिए, मैं आपको सहारा देता हूं। पहाड़ पर अंधेरी काली रात में वो वृद्ध साधक का सहारा लेकर उसे राह बताते हुए आगे बढ़ रहे थे।
रास्ते में वृद्ध ने पूछा, भरी जवानी में तुम कहाँ योगियों के चक्कर में पड़ गए हो? तुम शादी करके खुशहाल जीवन क्यों नहीं जीना चाहते? साधक ने कहा, मेरा संसार में मन नहीं लगता। मैं चाहता हूँ किसी सिद्ध महात्मा के सानिध्य में जीवन के असली अर्थ को जान सकूँ। बहुत मुश्किलों के बाद मुझे इस आश्रम का पता मिला है। अब बस भगवान की कृपा से उन योगी के दर्शन भी मिल जाएँ तो मेरा जीवन धन्य हो जाए। थोड़ी दूर चलने के बाद एक जगह थोड़ी रोशनी दिखाई दी। वृद्ध ने कहा, लो, आ गया तुम्हारा ठिकाना। अब मैं अपने रास्ते चलता हूँ। साधक ने कहा, इतनी जल्दी आश्रम कैसे आ गया? आपने तो कहा था आश्रम दूर है। वृद्ध ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, बेटा, रात खत्म हो चुकी है, थोड़ी ही देर में सुबह हो जाएगी, इसलिए मैं अब चलता हूँ। साधक ने उनके चरण छूकर इस सहायता के लिए धन्यवाद दिया और रोशनी की तरफ तेज कदमों से बढ़ने लगा। आश्रम के द्वार तक आते आते सच में पहाड़ पर सुबह का प्रकाश फैलने लगा था। आश्रम में पहुंचकर साधक ने अपने आने का उद्देश्य बताया। इस पर एक शिष्य ने कहा कि क्या आपको नहीं पता कि बाबा जी ने दो वर्ष पहले ही अपनी देह त्याग दी है? ये सुनकर साधक गहरी निराशा में डूब गया। शिष्य ने कहा, आप बहुत दूर से आए लगते हैं, इसलिए आप थोड़ा आराम कर लीजिए। वो शिष्य साधक को आश्रम के भीतर ले गया। वहां एक तस्वीर पर पुष्पहार चढ़े हुए थे और कुछ शिष्य तस्वीर के सामने ध्यान में बैठे थे। साधक ने करीब जाकर देखा तो ये तस्वीर उसी वृद्ध की थी जिसने उसे रात में इस आश्रम तक पहुंचाया था। उसने आश्चर्य से पूछा, ये किसकी तस्वीर है? शिष्य ने जवाब दिया, यही तो हमारे गुरुदेव हैं जिनसे मिलने आप यहाँ आए हैं। ये सुनते ही साधक के होश उड़ गए। वो सोचने लगा कि वो वृद्ध ही साक्षात महायोगी थे और मैं उन्हें पहचान ही नहीं पाया।
और देह त्याग के बाद भी वो जीवित कैसे रहे? ये सब सोचते सोचते उसका सर दर्द से फटने लगा और वो बेहोश हो गया। जब उसकी आंखें खुली तो वो आश्रम के दालान में लेटा हुआ था और कुछ शिष्य उसके आसपास बैठे हुए थे। एक शिष्य ने कहा, शायद अत्यधिक थकान की वजह से आप बेसुध हो गए थे। साधक ने कुछ नहीं कहा। उसने सीधे उठकर बाबा की तस्वीर को प्रणाम किया। इसके बाद उसने सभी शिष्यों को रात की घटना विस्तार से बताई। ये घटना सुनकर सभी शिष्य आश्चर्य से भर गए। एक शिष्य ने साधक से कहा, आपको दर्शन देने के लिए गुरुदेव ने दोबारा शरीर धारण किया, आप धन्य हैं। साधक की आंखों से आंसू बहने लगे और वो मन ही मन बाबा जी को इस अकल्पनीय कृपा के लिए धन्यवाद देने लगा। ये अद्भुत घटना आपको अच्छी लगे तो वीडियो को आगे शेयर कर दें। धन्यवाद।